मार्केट के अंदर नवंबर का महीना शुरू हो गया और bitcoin अभी तक फ़िलहाल कुछ नहीं कर पाया क्योंकि सारा मैटर अब वीकली कैंडल का हो गया है। आज संडे नाइट है और कल सुबह 5:30 AM के ऊपर वीकली कैंडल क्लोज हो जाएगी, ठीक है। और हमें नहीं लगता कि bitcoin इस वीक कुछ करने के मूड में है। अगर हम देखें यहाँ पे bitcoin के प्राइस, आप देखो वीकली कैंडल किस तरफ घूम गई है, मतलब एक पल के अंदर क्या जज्बात ही बदल दिए। इस वीकली कैंडल ने जो माहौल बना दिया था 73,600 डॉलर का, मुझे लगता है गेम ठीक है, वहाँ पे गेम ज़रूरी था, लेकिन इतना गेम कि bitcoin का प्राइस 67,000 डॉलर तक आ चुका है, ठीक है, क्योंकि 6970 तक भी जो लॉन्ग्स के ट्रेड लगे उनको भी लिक्विडेट कर दिया। तो bitcoin ने इस वीक सिर्फ और सिर्फ गेम किया है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब वेट कीजिए नेक्स्ट वीक का। नेक्स्ट वीक यूएस इलेक्शन है और बहुत बड़ी डेट है परसों, ठीक है। तो नेक्स्ट वीक पूरा माहौल बन सकता है मार्केट के अंदर और नया ऑल टाइम हाई भी लग सकता है, ठीक है, क्योंकि इतना बड़ा डेट और इतना बड़ा टाइम मार्केट में आ रहा है और उससे पहले अगर bitcoin गेम कर रहा है तो डेफिनेटली नेक्स्ट वीक कुछ ना कुछ बड़ा होगा। तो इस वीक कुछ एक्सपेक्ट मत कीजिएगा, वेट कीजिए सुबह 5:30 AM तक का, ठीक है। जो होगा अब कल ही होगा, नए वीक में ही होगा। तो bitcoin के प्राइस अभी आ चुके हैं, अगर हम देखें तो सत्तासठ हज़ार छः सौ पे चल रहा है और sixty seven thousand five hundred and seventy dollars के भी लो लगा दिए bitcoin ने। इलेक्शन में अब दो दिन का टाइम रह चुका है और Donald Trump ऑलरेडी बहुत कुछ कह चुके हैं डॉलर को लेके भी, और हमने डॉलर की बात की थी, लेकिन ट्रंप क्या कह रहे हैं, Bitcoin is not threatening the dollar, the US government is. अगर डॉलर कहीं गिर रहा है, डॉलर पिछड़ रहा है, भैया रीज़न आप देख रहे हो डॉलर के ऊपर डिपेंडेंट बहुत सारी कंट्रीज़ अपनी ख़त्म कर रही हैं एक तरह से, तो उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ यूएस गवर्नमेंट को मानते हैं। Then the behaviour of US government is really threatening the dollar, ठीक है। And I will fire Gary Gensler and appoint a new SEC chairman. Gary Gensler और एसईसी का आपको पता ही है, crypto के ऊपर, crypto कंपनीज, crypto प्रोजेक्ट के साथ बहुत सारे ऐसे है ना प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तो गैरी जेंसलर crypto के लवर ना तो है ना ही फेवर में है, ठीक है। और अगर Donald Trump आए तो crypto पे तो बड़ा फैसला होगा, और एक बड़ा फैसला ये भी होगा कि फायर किया जाएगा गैरी जेंसलर को और अपॉइंट किया जाएगा नए एसईसी चेयरमैन को।
बात करेंगे जहां एक तरफ पूरी मार्केट रेड है, रेड संडे हमको देखने को मिला आज, वहीं दूसरी तरफ नए मीम कॉइन्स की मार्केट फल फूल रही है। और Pnut, the Pnut market cap exceeded 120 million dollars, making many traders rich overnight. तो ये ये कहानी भैया ये हमको भी गलत साबित कर रही है कि रातों रात अमीर नहीं बना सकता crypto market. और इन स्टोरीज़ को, इन ट्रेडर्स की स्टोरीज़ को कवर करने का आ, एक ही रीज़न है कि आप भी कहीं समझ जाओ मार्केट में चल क्या रहा है, मार्केट में हो क्या रहा है, कहाँ मार्केट में है ना। आप पूरी मार्केट उठा के देखो कुछ भी नहीं हो रहा। दूसरी तरफ ये मार्केट है नए मीम कॉइन की, जहाँ पे सबसे बड़े गेम हो रहे हैं, ठीक है। और इस बार जो कॉइन आया Pnut, और इसने बहुत सारे ट्रेडर्स को रिच बनाया, सिर्फ कह सकते हैं रातों रात, है ना, रात रात में ही जो है making many traders rich overnight. तो मैं बस आपको इतना ही कहूँगा भैया, रिसर्च करो, भले ही आप एक हज़ार दो हज़ार लेके जाओ, लेकिन इस मार्केट में भी ज़रूर जाओ, कम से कम पैसा लेके जाओ, ठीक है, और हंट पे लग जाओ, क्योंकि ये सारे मीम कॉइन हंटर हैं। और कोई दो दिन पहले, कोई दस दिन पहले, कोई पंद्रह दिन पहले मीम कॉइन में ट्रेड करना शुरू करता है और क्या होता है, करोड़ों रुपए के प्रॉफिट बना लेते हैं ये दो दिन के अंदर, है ना। उसी में से Pnut की एक और एक ट्रेडर की कहानी, the meme coin hunter made 1.7 million dollar profit on Pnut in just two days. सिर्फ दो दिन के अंदर 1.7 मिलियन डॉलर्स बना लिया इसने, तेरह से चौदह करोड़ रुपए ऑलमोस्ट ये नंबर बैठता है, ठीक है। And this trader started trading meme coin 15 days ago and has traded 62 tokens. आप देखो पंद्रह दिन पहले इसने स्टार्ट किया मीम कॉइन्स में ट्रेड करना, ये रिजल्ट लाने के लिए इसने बासठ कॉइन में ट्रेड किया तब जाके ये रिजल्ट आया, ठीक है। आप ये मत समझिएगा एक दिन में रिजल्ट आ जाएगा, एक कॉइन में ट्रेड करने से आ जाएगा, आपको लॉस भी फेस करना पड़ सकता है, इसलिए कह रहा हूँ कम से कम इन्वेस्टमेंट हो। And he caught Peanut, Hema, Project Sid, R I P ETH और has realised a profit of nine lakh fifty five thousand in just fifteen days. भैया मीम कॉइन्स में प्रॉफिट तो बनाया है इस ट्रेडर ने, नो डाउट, और सबसे बड़ा प्रॉफिट बनाया Pnut के अंदर 1.7 यानी 14 करोड़ रुपए का प्रॉफिट सिर्फ दो दिन के अंदर पीनट्स। और यहाँ पे आप इसका वॉलेट देख सकते हो, इसने किस किस कॉइन के अंदर ट्रेड किया है और किस किस तरह से इसने प्रॉफिट्स बनाया है, ठीक है। Pnut है इसके अंदर जिसके अंदर इसने सबसे बड़ा प्रॉफिट बनाया है, ठीक है। हीमा में इसने ट्रेड किया, प्रोजेक्ट सिड में किया, आर आई पी ईथ में किया, फ्रेड के अंदर किया। बहुत सारी वेल्स ना इस टाइम पे Pnut और फ्रेड को खरीद रही हैं, ठीक है। मूडेंग गॉट, ठीक है, उसके बाद भी हमने डिस्कस किया था फ्लेविया के बारे में, और अब Pnut आ चुका है और फ्रेड आ चुका है। हो सकता है दोनों ही आपको एक्सचेंजेस पे आते हुए दिख जाएं, फ्यूचर ट्रेडिंग में अवेलेबल हो जाएं, क्योंकि जब नए कॉइन आते हैं, जो प्राइस बढ़ता है, हाइप बढ़ती है, तो फिर वो लिस्ट भी हो जाते हैं। ये है स्टोरी और इसका विनिंग रेट है 43%, ठीक है। यहाँ चल रहे हैं सबसे बड़े गेम। आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट्स नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।